प्रदोगे की है इसे पहले मैंने तीन टॉपी करा दिया जदी आप नहीं देखें तो डिक्सिप्शन में मैंने लिंक टा दिया उसे जरूड देखीगा 500 प्लस कि वाला करा दिया आर्थिक जो है प्रदेश से करा दिया राष्टी और अंतराष्टी घटना करम भी करा दिया है बाते हम लोग वह ग्याने में प्रदोगई की पर देखिए सुखोई जो है थर्टी एम के वन जो है लाराकु विमान इसके बाड़ी में हम आये जानते पूरे दिटेल्स में तो यहां पर देख सकते हैं दोस्तों सुखोई थर्टी जो है एम के एम के आई जो है लाराकु विमान भारती वायू सिना ने सुखोई थर्टी एम के आई विमान से जो है यूदपोद के निर्धारित लक्षे पर ब्रहमोस हावाई परिशेपन मिसाइल के विश्तरित रेंज संस्करन का जो सफालता पुर्वक परिक्षन किया है यह लगभग 400 किल्यूमीटर की रेंज में किसी भी लक्षे को मार गिडाने में सक्षम है सुखोई 30 जो है एम के आई यह रूस के सुखोई और भारत भारत के जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमि 22 को भारती सिना ने एहमदाबाद यानी गुजराद के जो है कैंट में सैनिकों के लिए अपनी पहली 3D जो है प्रिंटेर आवास यह जो है ग्राउंड प्लस वन कंफिग्रेशन के सांथ का उधा घाटन किया है इस आवास इकाई का निर्मान जो है मिलिटर मुद्रित जो है 3D मुद्रित रॉकित कौन है तो विश्व का पहला 3D मुद्रित रॉकित उसका नाम है टिरान वन अपने तिसरे पर्यास में सफलता पूर्वक लॉंच हुआ है जबकि रॉकिट कक्छा तक पहुंचने में वीफल रहा है Aerospace Company जो है Relativity Space दोवारा इसका लाँच किया गया है किसके दोवारा Aerospace Relativity Space के दोवारा लाँच किया गया है Relativity Space का लक्षे Terran 1 जैसे Rocket के साथ जो है ऐसा Rocket बनाना है जो 95% 3D printed हो Terran 1 के engine taral oxygen और taral priority gas का उप्यूग करके संचालित होता है जिने भवी से का प्रणोधक माना जाता है अमीरिकी फूल जो है ब्रूड रोग तो अमीरिकी फूल ब्रूड रोग क्या है देखिए इसके बारे में देखते हैं अमेरिकी ने मधुमक्यों के लिए बिस्व के पहले टीके कावपिय की मंजोरी दी है यह बैक्टरियम जो है पैनी बैलियस लर्वा के कारण होने वाले अमिरिकी फूल बुरूड रोग के सरक्षन के लिए बनाया गया है युनाइटेड एस्टेट्स डिपार्टमेंट अफ एग्रीकल्चर जो है एग्रीकल्चर ने बायोटेक कंपनी डालन एनिमल हैल्थ द्वारा विक्सित मधुमक्यों के लिए बिस्व के पहले टीके के लिए ससर्थ लाइसेंस दिया है निक्स आई नवचारी 5G तक्निक यह बीदेशी मध्य परदेश का एक अकांची जीला जो स्टार्टप्स द्वारा प्रस्तावित नवचारी 5G तक्निकों की जमीनी अस्तर तक जमीनी अस्तर पर तैनाती करने वाला भारत का पहला जीला बन गया है 5G तक्निकी को समुदाईक और जीला स्वास्त केंदर मॉडल्स स्कूल क्रिसी और डेरी किशान कोसल विकास केंदर में एक वर्ष की आउधी के लिए तैनात किया जाएगा ये डिजिटल सामाधान जो है विदेश के उपयोग करता है विदीशा के उपयोग करता समुदायों को निर्बाद सेवाय उपलब्ध कराने के लिए भारत नेट ब्रोड बैंड दोरा संचालित किये जाएंगे प्रधान मंतरी नारेद मोदी 1 अक्टूबर 2022 को देश के 13 सहरों में 5G सर्विसेज लॉंच किये हैं नेक्स प्रशेपण केंद्र जो मैन लैंड और्बिटल तो यूरोपिय संग आर्क्टिक स्वीडन में एक नय जो है लॉंच पैट के साथ छोटे उपगराहों को अंत्रि सिरिस किंग कार्ल जो है सुलहवे गुस्तार गुस्ताफ ने यूरोपी आयू के सदस्य द्वारा स्वीडन की यात्रा के दौरान यूरोपी संग के पहले मैन लैंड और्बिटल प्रच्छेपन परिशर का उध्गातन किया है तो टेक स्टार्ट अफ जो है आई जी ड्रोन के द्वारा भारत के पहले 5G जो है सक्छम ड्रोन को विख्षित किया है जो वर्टिकल टेक आफ और लैंडिंग में सक्छम है इस ड्रोन को जो है स्काइवां नाम दिया गे है स्काइवर्क लगभग पाच घंटे तक 10 किलोमीटर का पेलोड लेकर उरान भर सकता है और यह ड्रोन जो है आर्टिफिशल इंटिलिजेंसी और थर्मल इमेजेंसिंग जैसे छमताओं से भी लैस है यह ड्रोन अपनी अधिक्तम गती जो है एक 100 किलोमीटर की यात्रा 12 से 15 मिनिट में कर सकता है 10 जनुवई दोहय तेश को भारती किरकेट टीम के पुर्व कप्तान जो है मैंद सिंग धोनी ने स्वदेशी कैमरा ड्रोन यानि द्रोनी लॉंच किया है इसे चेन्नाई में जो है गलोबल ड्रोन एक्सपो में लॉंच किया गया है नेक्स है डॉपलर जो है डॉपलर वेदर रडार नेटवर्क तो प्रिथवी विज्ञान मंत्राले द्वारा मौसम की घटनाओं से संबनित जो है अधिक सतिक पुर्वानुमान के लिए बर्स 2025 तक संपून भारत को डॉपलर वेदर रडार नेटवर्क के तहत कौबर करने की तियार कर रहा है भारत मौसम विज्ञान विवाग जो है 148 वे अस्थापना दिवस के उसर पर प्रिथवी विज्ञान मंत्राले ने जम्मू कस्मीर उत्राखन हिमाचल परदेश में जो है डॉपलर रडार पर नाली का उधगाटन किया है डॉपलर में बता दे वर्सा की तिवर्ता वायू गुणवता और वेग की मापन के लिए उपकरन लगे है जो चक्रवाद के केंद्र वह धूल के बवंडर की दिशा के बारे में सुचित करता है नेकि साते हैं पेंटावेलेंट टीका यह क्या है तो भारत में जो है क्यूबा को पेंटावेलेंट टीका की बारह तज्जार पांसो खूराक दान करने की घुंचना की है क्यूबा को भारत यह vaccine बैक्सिन को चीशु को diptheria fifth फर्स्ट पेट्रॉल वेसल आई सी जी एस जहाज जो है कमला देवी को जनवारी के दूसरे सब्ता हमें कमिशन किया गया है यह एफ पी भारती तट रक्षा को जो है गार्डन रिच सी बिल्डर्स एंड इंजिनियर्स लिमिटेड द्वारा डिजाइन निर्मित और प्रिसेत किया गया है गुयानर गनराजजी के लिए सी पी आड द्वारा निर्मित एक पैसेंजर कम कार्बो ओसन गोइंग फैरी जो है एमेवी माल लीसा और रावाना किया गया है यह किसी रक्षा सारवजिंग छेतर के जो है सी पी आड द्वारा लाइटिन अमेरिका के देश को निर्याद करने के लिए बनाये गया पहला ऐसा जहाज है पाल्बो सिकल पाल्बो सिकलीब टाबलेट यह देखिए MSN ग्रूप ने जो है पैल्बोर्ट्स ब्रांड के तहत उन्नत जो है अस्तन कैंसर चिकित्सा के लिए संकेत यानि बिश्व की पहली जेनेटिक पैल्बोलिटिक टाबलेट लॉंच किया है यह बता दें पैल्बोलिस्टिक को जो है USFD, M, A और C, D, CSO, HCO द्वारा हर्मोन्स रिस्पेंटर पोजेटिव और हुमेंस जो है एपिडर्मल ग्रोथ फाक्टर जो है रिसेप्टर नेविगेटर्स अस्थानिय रूप में उन्नत या मेटासेशिट अस्थान कैंसर वाले रोगियों के लिए हर्मोनल थेरैपी के संयूजर में अन्मोधन किया है एएच सिक्स्टीफोर अपिच हैलिकॉप्टर यह टाटा बोईंग एरो एस्पेस लिमिटेर जो है ने अपनी अत्याधुनिक सुविधा से यूगत भारती सेनादोरा ओडर किये गए च्छह एएच सिक्स्टीफोर अपिच अटाइक हैलिकॉप्टर के लिए पहला जो है भारती वायू सेना को सभी ट्वांटी ट्वांटी तू जो है एएच सिक्स्टीफोर यह अपैच हेलिकॉप्टर को डिलेवरी पूरा कर ली थी टी बी एल भारत में जो बोईंग का पहला इक्विटी संजुक्त उधम है जो टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के साथ 2015 पंद्र में अस्थापित किया गया था कि देख सकते हैं आचों के हम आईएनेस वागीर में है कि भारती में पांसवी कलवरी अस्टर की पंदूबी जो है वागीर को सामिल किया गया है यह पंदूबी मुंबई में मजगाउं डॉक्स बिल्डर्स लिमिटेड में फ्रांस स्थित जो है मैसर्स नेवल ग्रूप के शहयोग से भारत में बनाई गई है इसका नाम जो है सैंड फिस के नाम पर रखा गया है तो हिंड महसागर्थ की एक खतरनाक सिकारी मचली है पहला सम्मरीन आई एनस कलवरी को दिसंबर 2017 में दूसरी सम्मरीन आई एनस खंडेरी को सितंबर 29 में और तीसरी आई एनस कंजर को मार्च नुवमबर 2021 में सामिल किया गया था और छत्ती तथा आकरी जो है छत्ती तथा आकरी सम्मरीन वाक्षीर को दो है तेज के अंद तक नोसेना को पर पर जाने की उमीद है नेक्स्ट है सबसे अधिक उपगरह वाला ग्रफबॉंस है सनी अंत्रिक्स के वज्यानिकों की एक क्लिम के ने दूत में विश्वी विड्याले जो है ब्रितिस कोलांबिया में सनी के 62 नए चंद्रमाओं की खोज़की है जिसे अधिकारिक संख्या कितनी हो गई है 145 हो ब्रिश्वत बता दें विश्वत को पचार कर्शानी 100 से अधिक होजेगा चंद्माओं वाला पहला ग्रह बन गया इससे पहले 83 चंद्मा थी फर्वारी 2023 में खगोल वीदो द्वारा ब्रिश्वत के चारो और 12 नए चंद्माओं की खोज के बाद ब्रिश्वत के चंद्मा इन को लॉंच किया है भारत बायोटेक जो है इंटांजल वैक्षिन को सरकार द्वारा खरीद कने के लिए 325 रुपे प्रतिश्वत और नीजी टिगाकर्ण के लिए 800 रुपे प्रतिश्वत के हिसाब से पेचा जाएगा भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड ने पा प्रूर ने विश्वत के पहले फोटोनिक अधारित क्वांटम कंप्यूटर का निर्मान और वेवासाई की करन के लिए नए संगिये निवेश की गोश्ना की है क्येक 4 बिलियन केंड़ाइ डॉलर यानी 32 मीलियन के निवेश से टुरंटो ब conversions कंप्यूटर केंपयोट कंपनी एक्शानू quantum technology institute को विक्षित करेगी quantum computer अधारिट टेली कॉम नेटवर्क लिंक 27 मर्दु है तेश को दूर संचार मंतरी जो है अस्विनी वैस्णों ने भारत का पहला quantum computer अधारिट दूर संचार नेटवर्क लिंक अब नई दिली से नई दिली में संचार भवन और आश्चिय सुचना वि इस सिस्टम के क्रिप्शन को तोड़ेंगे 29 लाख रुपे का पुष्कार परदान किये जाएंगे निशार उपग्राफ के बारे में देखिए नासा और इश्रो या नासा और इश्रो का संयूप्त रूप से विक्षित जो है नासा और इश्रो संथाटी अक्टर रणार न प्रित्वी और लोकान उपगरा सितंबर 23 में प्रिशेपित किये जाएंगे यह मिशन प्रित्वी की भूमी और वर्फ की सत्व का पहले से कई अधिक विश्टर से अध्यान करने में मदद करेगा इश्रो और नासा ने वर्ष 24 से 2014 से अठाइस सो किलो ग्राम वाली उपग प्रिशेपन यान SSLV D2 के दूसरे संस्क्राण का सफलता प्रुवक लॉंच किया है नेक्स्ट है इसके तहत जो है इसमें इसरो का EOS07 अमेरिका का जैनिस वन और चिन्नाई के स्टार्ट अप जो है इस्पेस कीज का जो है आजादी से टू को सामिल किया गया है SSLV की पहली परिचन उरान जो है पहली वर्ष 9 अगस्त को ही थी आंसिक रूप से यह पीफल रहा था स्टार्लिंग उपगरह पर्जेक्ट एस्पेस एक्स के फालकन 9 ने जो है कैलिफॉनिया तट से एक लॉंच में जो चार दर्जन से अधिक स्टार्लिंग उपगरहों को प्रिच्वी की निचली का अक्षा में पहुंचाया गया है स्टार्लिंग लॉंच किया है रॉकेट को सनता भार्बरा के उधरपशरी में इस्तित जुह है बैन्डेंस वर्ग स्पेस कोर्स से केलिफॉनिया तकाट स्टारलिंग जो है स्पेसेक्स प्रोजेक्ट है जिसका उद्दे से क्या है परिकर्माओं करने वाले आंत्रिक्स यान के समूंग के साथ एक क्या पॉर्ड बैंड नेटवर्क बनाना है इसका यहीं मुख्य क्या रहे है कि नेक्ट है सब सबसे सकती सालिए सुपरकूटर तो यहां पर देख सकने की सीडी जो है सी डैक पुने में अस्थापी जो है एयाई सूपर कम्यूटर अरावत नाम है इसका दूस्तों यह बिश्वों में 75 वास्तान पर आया है बिश्व में केमा अस्थान प्या है जिसका नाम एरावत है 75 प्या है बता दे 21 से 25 में दो है 23 तक जो है जर्मनी के हैंबर्ग में अंतराश्टी सूपर कम्प्यूटर में समयलन किया गया है इस पांग सोब एस्विक सूपर कम्प्यूटर के सुची में 17 सत्मा जो है संस्क्राण में गोसित किया गया है कि इसके अलावे परम सिद्धी 131 अस्थान और पर्तिव सूपर कम्प्यूटर 169 अस्थान था नंबर्ग मिहीर सूपर कम्प्यूटर है यह सारे भारत के हैं यह नाम लिए है है और पहला समयलन समयलन UK byता पहला समयलन तो 1986 में हुआ है यह कैमा समयलन था तो दुन odpow मैं ठाई यह कि बीसवा के पर मुख सूपरकंप्रूटर देखिए दोस्तों तो फ्रांटिर यह कहां कि यूएस की है और निक्स देखिए फगाक्व जो है जपान की है जो और निक्स है लुमी सिस्टम यह फिनलैंड की है परम वेगा है दोस्तों यह हमारे बेंगडूरू का है और आनंत परम आनंत ये गांधी नगर से बना हुआ है IIT गांधी और परम सकती तिरी या IIT खरत पूर द्वारा है परम गंगा आया ये टी रूड की और परम कामरूप आया इसलिए गुहाती के द्वारा निर्मित है नेक्षाई ड्रेकूपर उजना नसा औरडीफेंस एडैब्हांस रिचर्च परजेक्ट एजन्सी जो है डरपा ने अंतरिक्ष में एक पर्मानू जो है क्रेक्षान के लिए ड्रेकूपर उजना के शुरू करने की घुशना की है नासा वर्ष 27 तक परमानू विखदन से संचालित एक अंत्रिक्षयान है अंत्रिक्षयान के द्वारा मंगल गरह पर मानू प्रोजेक्ट भेजी जाने की योजना है यानि उसमें मानू नहीं रहेगा दोस्तों वैसे बिना मानू को भेजी जाएगी मानू यूक्त यानि इस नई तकनी की मदद सुह अंत्रिक्षयानि गहरे अंत्रिक्षय में पहले कहीं जादा तेजी से यातरा कर सकते हैं मार्वर्ग रोग यह क्या है मार्वर्ग एक रोग है तो इसके बारे में विस्व स्वास्त संगठन ने एक्वटोरियल गीनी में जो है मार्वर्ग रोग की परकुप से पुष्टी की है मार्वर्ग रोग कर सदूए को our के ही सनेगल की एक पड्यूग सालह में नमूने भेज़े जानने की बाद स्वास्त अजनसीए पुष्टी है यह अभी एक मार्वर्ग यह जो है मार्वर्ग एक अत्याधिक विसानु जनित रोग है जिसमें क्या है है हमेरजिक बुखार हो जाता है क्या होता है दोस्तों हमेरजिक बुखार होता है इस बिमारी की मिर्ठी जो है एत्टी एट फीशत हो जाती है इबोला की तरह जो है मारबर्ग वाइरस बीच चमगादरों में उत्पन होता है और एक जो है रक्त अस्त्रावी या बुखार है नेक्स आई बॉड चाट बॉड यह देखी चाट बॉड गूगल की CEO जो है अभी वर्तमान में CEO को सुंदर पिचाई ने गोशना की है कि टेक दिमाग जल्दी ही बॉड नामक एक Artificial Intelligence AI संचालिक चैट बॉड लॉंच करेगा जिसका उद्य से क्या है Microsoft द्वारा समर्थित जो है चैट जी पीटी जिसे नॉमबर दोहर बाइस में लॉंच किया गया तो दूस्तों उसका यह मुकाबला करने वाला है Artificial Synapse Artificial Synapse के बारे में देखिए सीडिनी विश्व विद्यार है अस्टेलिया की सुध करताओं ज्वाहला लहरू सेंटर फो एडवांस साइन्टिफिक रिसर्च जो बेंगलूरू में भारत का वैग्यानिकों की एक टीम ने Synapse की नकल करने वाले एक उपकरन विच्चित किया है जो Signal Transmission को नियंतित करता है Synapse एक Neutron के अंतिम छोर पर उपस्तित जो है Synaptic Buttons दूसरी Neuron के सेंट्रों सिर्च पर उपस्तित बटनों से कारे-कारे सम्बंद असापित करते है एक Synapse तंत्रिका जो है आवे को प्राप्त करने वह भीजने में संबंद इत है नेक्श है यालो बांड यालो बैंड जो है डिजिज यालो बैंड डिजिज ये भी रोग है देशते देखिए यलो बैंड नामक एक तेजी से फैलने वाली बिदमारी जो है Thailand के समुंद्री तल के विशा लीज़ों में प्रवल यानि मर जिसका नाम कूरल की नस्ट होने से पहले पीली रंग में बदलने के कारण रखा गया है पहली बार इस रोग को जो है केरिबियन सागर में देखा गया है जहां हजारों हेक्टेर में बिवीत जो है भीतियों को व्यापक नुपसान हुआ है नेक्स्ट है डी एने वैक्सिन दे इंडियन नेशनल सेंटर फो बायोलोजिकल साइंसेज ने अफ्रीका और अमरीका के नौ जो है नौ अन्य संसानों के सहयोग से डेंगू बुखार के उपचार है तू भारत की पहली एक मात्र डी ने वैक्सिन विक्सित किया है डी ने वैक्सिन में डी ने एक छोटे से हिस इसे का उपयोग किया जाता है जो एक विशिष्ट एंटीजन मतलब एक और जो एक परतिरक्षा परक्रिया को ट्रिगर करता है है तू रोग जनक जैसे में देखी वाइरस या विशानू से परतिरक्षा परक्रिया को तारित्व करने के लिए एक कोड करता है डी ने अधार वर्ष 2019 यूएस फंड एंड ड्रग अड्मिस्ट्रेशन द्वारा जो है डेंग की वैक्सिन CYD, TDV या जो है डेंग वैक्सिया अनुमोदित किया था जो अमेरिका में नियामत मंजूरी पाने वाली देंग की पहली वैक्सिन थी लेक्सी चाट बॉट यह देखिए भारत में लेक्सि नामक CHATGPT संचालित AI चाट बॉट लॉट्च हुआ है चैट जो है CHATGPT संचालित भारती चाट बॉट चाट बॉट को जो है Fintech कंपनी जो है Velocity ने लॉट्च किया है जिसे चैट GPT का भारती संस्क्रान माना जा रहा है यह संस्तापक को महतुपुन व्यापारिक जनकारी परदान करता है जिसे दैनिक बेवसाई रिपोर्ट के लिए रिपोर्ट के रूप में WhatsApp के माध्यम से एक्स एक्स्प्रेस किया जा सकता है IDEX Investor Hub देखिए IDEX जो है Investor Hub क्या है तो रक्षा राजमंत्री राजनाच सिंग जो है 15 फरवरी 23 को IDEX Investor Hub लॉंच किये है IDEX Investor Hub का उद्ध से है रक्षा छेतर में निवेस में तेजी लाना और रक्षा नवचार में लगी जो है स्सार्ट-अपक्स और ऐसी अन्य इकायओं को पर्साहित करना और निवेसाकों को आउसर और नossing तरफ्न के बारे में एक एक कि करित द्रिस्टी कोंन देना होता है पहला एग्री जो है पहला है अग्री चाट बॉट जो है अममा अम्मा कुरुस एई आई देखिए ओडीशा के राजेपाल प्रोफेसर गनेशी लाल ने क्रिसी ओडीशा दो है 23 के समापन सत्र में क्रिसी छेतर के लिए भारत का पहला AI चैटबॉट अम्मा क्रूस AI लौच किये हैं तो अम्मा क्रूस AI चैटबॉट की सानु को सरोतम क्रिसी पलती के साथ मदद करेगा उन्हें सरकारी उजनाओं और 40% से अधिक वानिजे और सरकारी बैंकों में रिन परदाने के बारे में सुचित करेगा AI की नई PD जो है GPT-4 देखिए सैन फ्रांसिको इस्तित ओपन AI ने अपने बरे भासा मॉडल के नामिन्तम संस्क्राण जैट जो है GPT-4 की घुसना की है जो चैट GPT और जैसे पर्मुक अनुपरयोगों को सक्ति परदान करता है जैसे फ्रांसिसको इस्तित अनुसंधान जो है कंपनी ओपन AI के अनुसार जो है GPT-4 पिछले संस्क्राण की तुला में अधिक उन्नत है और इसे अधिक डेटा की पर्तिरक्षा किया गया है नया लॉंच किया गया मॉडल, टेक्ष और ग्राफिक्स दोनों पर पर्तिरक्रिया कर सकता है GPT-4 विसलेशन जो है वर्गी करन और कैप्शन का उत्पादन कर सकता है डक्टर साइरस पुनेवाला डक्टर साइरस पुनेवाला सेंटर ओफ एक्सिलेंस विसलेशन जो है चौपाया रोबोट तो आत्मिनिर्भर भारत पहल के हिस्से के रूप में जो है रदराबाद में इस्तित सब्वेया रोबोटिक डेवलोप्स ने रक्ष छेतर के लिए भारत का पहला स्वदेशी चौपाया यानि चार पहरो वाला रोबोट एक्सो एक्सो एसकेल्टन विक्सित किया है स्वदेशी रोपोर्ट है दोस्तो एक्सो एक्सेल्टन या जो है डियाडियो लाब रिशार्च एंड डवलोप्मेंट जो है एस्टो बैलेस्मिन्ट यानि आर एंड डी जो है पूने और डिफेंस बायो बायो इंजिनिरिंग एंड एलेक्ट्रो मेडिकल लाइबरेटी जो है दोस्तो बेंगलोरू के सहयोग से विक्सित किया गया था रोबोट 25 किलो जो है पेलोड ले सकता है यानि 25 के जी का उठा सकता है और सैनी के सांथ चल सकता है और इस रोबोटों को इस रोबोटों का उप्योग जो है परमानु सर्यंद्र और अन्य उद्योगों में भी किया जा सकता है चैट GPT पर पर्तिबंद किस ने लगा दिया दूस्तों इटली ने लगा दिया क्यों लगा है देखिया ये पर्तिश में उन्नत जो है चैट बॉट चैट GPT को ब्लोग करने वाला इटली पहला पस्चिमिदेस बन गया है इतालवी डेटा सरणक्षन प्रादीकरन के नुसार इस मॉडल से संबंदित गोपनियता संबंदी चिनता हैं बतारा चैट GPT जो है चीन इरान उतर कोडिया और रूस सहित कई हैसों में पहले से ही अबरूद है ये दूस्तों चीन इरान और उतर कोडिया और रूस में ये पह मिमेना से अचार के सिस्टम को निलंबित करने की आवाहन भी है एलन मस्क भी अब उसे निलंबित करने का आवाहन कर रहे है अब शिक और उन्ब्द जो है सेटलाइट लॉंच वेयकल मिसन अबदूलक्लाम जो है इंटरिशनाल फाउंडेशन और इस्पेस जोन इंडिया न इस अभ्यान के तहत रोकेट का प्रेशेपन निस परवारी दो है तेश को हुआ है नीजी कमपनी दोरा भारत का पहला जो हाइब्रिड स्राउंडिंग रोकेट है या अभ्यान के तहत जो है देश के बिविन हीसु में कट्छा चों से बारत तक 5000 से अधिक शात्रों के लिए 500 पी आई सी ओ उपग्रहों का डिजाइन और विक्सित किया है नेक्स्ट है एनो फ्लीज जो है एस्टी फैंसी इसके बारे में देखते हैं हम लोग केन्या अफरीका का छठा और नमिंतम देसे केन्या जो है अफरीका का छठा और नमिंतम देसे जिसने घातक मलेरिया प्रज जो ही थी इस प्रजाति ने पिछले एक दसक में अपने भौगौलिकव्स का में का भी स्तार किया अफरीका में पहली बार जीबुती में पाया थे सुमालिया में 2019 में नैजरिया में 202 में इस बार पता लगने के सुचना कहां मिली है दूस्तों यह मिली है केन्या में कि संचार उपगरह देखे नाम क्या है कि जोंग सिंग 26 इस नाम से पता चलता है दूस्तों 21 देश का होना चाहिए तो ये किस देश का है दोस्तोותफ। चीन का है ठीक है। बस इतना याद रखिये कि जोहाद सिंग्य उप्र गरह ये किस देश का है तो चीन का है। बहुत इंकॉर्टेंटस है। नेगे साइए। कि छोभी साल जो है अकाश गङभाईं की खोज़ की यह है। अकास गंगाए गलेक्सी का खोज किया गया जेब वेब एस्पेस टेलिस्कोप जो है ने च्छ विशाल अकास गंगाओं के खोज की है जो बीग बैंग घटना के लगभव 500 से 700 मिलियन बर्स के बाद बनी थी यहां अकास गंगाए बता जो अकास गंगा निर्मान की हमारी वर संत्रिक्ष एजनसी के माध्यम मध्य एक अंतराष्टिय सहयोग का परिनाम है जिसे दिसंबर 2020 में लॉंच किया गया था विश्व का तीसरा व्यक्ति जो है एच आईवी मुक्त हो रहा है तो जर्मानी का एक बुजूर्ग व्यक्ति जिसे जिसे दुस्तों डसेल डॉर्फ रोगी के रूप में जाना जाता है एच आईवी से ठीक होने वाला विश्व का तीसरा व्यक्ति बन गया है इनका नाम देखी दोस्तों नाम कहें डसेल डॉर्फ रोगी के रूप में जाना जाता था इनको और यह एच आईवी से ठीक होने वाले विश्व के तीसरे व्यक् ब्रतन्वाले वेक्तियों के माध्यम से 18 मज्जा परतियोपन द्वाइरा किया जाता है याना उसको ट्रांस्प्लंट यान प्रतियोपन मUNल बदलना इससे पहले बर्लीन का एक रोगी जो है थ्मोटी रे ब्राउन रक्त जो है कैंसर के इलाज हे तूवर्स दोh 다음에 है सा diffic को दो स्टेल सेल प्रतियरोपन के बाद जो है एचाइवी से ठीक होने वाले पहला व्यक्ति थे इनका नाम कहें दूस्तों यह बर्लीन के थे यह रोगी जिनका इनका नाम था तो मोथी रे ब्राउन यह रक्त कैंसर से इलाज के तुदो है साथ और आठ में दो स्टेम सेल प् तो इनके जो है दूस्तों यह पहले विश्व के पहले व्यक्ति बन चुके हैं नेक्स है कि मेगा ट्रॉपिक्स वन उपगरा यह देखिए साथ अप्रिल दो है तेज को भारति जो है रक्ष आंत्रिक अनुशंधान संगठन यानि इसुरों द्वारा एक दसक से अधिक समय तक महत्रपून जलवायू डेटा परदान करने के बाद लगवक एक टन वजनी उपगरा इसका नाम है मेगा ट्रॉपिक्स वन को क्रैस यानि पुना परवेश्क करवा लिया गया है मेगा ट्रॉपिक्स वन का जो उस्न कटिवंद्य मौसम और जलवायू अधियन के लिए इसरों और फ्रांसिसी अंत्रिक शेजन्सी जो है कि द्वारा संजुक्त मीशन बारा क्टूबर दोहर 11 को लौ जो है लो अर्थ और्बिट में लॉंच किया गया था इसे वापस बुला लिया गया कब साथ मर्च दोहर तेश को राष्टिये जिनोम रननीती तेकि संजुक्त अरब अमिरात के राष्टपती जो है अभी सेख मुहम्मद बिन जायद अल नहायन और उपर राष्टपती परधान मंतरी और दुबाई के सासक सेख मुहम्मद बिन रासीद अल मक्तूम ने नई राष्टिये जिनोम रननीती ल विधाई और प्रसाशनिक धाचा परदान करना है अमिरात जो है जिनोम काउंसिल जिसे 2021 में अस्टापित किया गया था रास्टी जिनोम रननीती की निगरानी करेगी नेक्स है वन वेब के 40 इंटरनेट उपगरा है तो स्पेस एक्स ने जो है दोस्तो वन वेब के लिए 40 इंटरनेट उपगराहों को केप कैना वेरल स्पेस फॉर्स एस्टेशन से फालकन नाइन रोकेट से लॉंच किया है वन वेब की पहली पीड़ी के लिए जोस्तो उपगराह समूख को पूरा करने और वर्स दोहाँ तेश में बैस्विक कबरिज को सक्षम करने के लिए अंतिम मिशन थाया कक्षा में अब जो है 582 उपगराहों के साथ वन वेब ने पहली पीड़ी के लिए उपगराह समूख के अपने बैस्विक लक्षे को पूरा कर लिया है नए जिवानु रोधी जो है अनू इसका नाम देखे दोस्तों IITR 00693 है तो यह जो है IIT रूर्की के दोरा दिया गया इसका नाम दोस्तों क्या है 00693 है यह जिवानु रोधक छोटे अनू है जो दवा परतिरोधी संक्रमाग से लड़ने में मदद कर सकता है और इसका बता है दोरी तलवार की तरह काम करता है और यह केवल सबसे जिद्दी वैटरिया को मारता है जबकि बलकि परतिरोध के उदभाव को भी रोकता है यह मिशन वन वेब इंडिया टू मिशन देगे 26 मार्च दोहया तेश को भारतिय अंतरिक्स अनुसंदान सगठन जो है वन वेब इंडिया टू मिशन को 36 उपगरहों को लॉंच वेहकल जो है मार्क 3 LVM3 से स्री हरी कोटा के 37 धावन अंतरिक्स के अंसे सफान परिक्षपण किया है यह ब्रिटेन के वन वेब गुरूप के लिए दूसरा मिशन है LVM3 रोकेट ने 5805 किलो वजन वाले जो 36 पहली पीदी के उपगरहों को लगभग 87.04 डिगरी के जुकाव सांथ 450 किलोमीटर की गोलाकार कक्षा में श्थापित किया गया है दोनों संगठनों के बीच उपगरह परियोजना सहयोग जो है 23 अक्टूबर 2022 कुआ जब इसरों ने वन वेब के 36 उगुरा को लॉंच किया पानी की भीतर जो है पंडूवी हथियार ले जाने में सक्षम द्रोन उत्तर कुरिया ने परमारू हथिया पर ले जाने वाले सक्षम पानी के भीतर ड्रोन का प्रिक्षेपन किया है का दावा किया है या ड्रोन जो है रेडियो धर्मी सुनामी पैदा कर सकती है नया नया हथियार जिसे हाइल कहा जाता है जिसका अर्थ है कोरियाई में सुनामी होता है किसी भी तट और बंदगराह पतानाध किया जा सकता है या उप्रेशन के लिए एक सतह एक सतह जो है जहाज दौादा खीचा जा सकता है नेक्ज़ है मारबर्ग वाई रिमारी के प्रकॉप आईए इस विमारी बारे में देखते हैं यह क्या है कि से उत्पन कहां उत्पन हो तंजानिया के नेताओं को एक अस्थानिय श्पताल में पांच लोगों की मिर्तिव और तीन अन्य जो है मारबग वाइरस पीमारी के संक्रमन के बाद उत्तर पश्चिमी जो है कारेरो का गेरा छेतर को जो है एपिडमिक शेत्र गोशित कर दिया गया विश्व स्वास्त संगठन डबलू एचों ने संपर्क के माध्यम से वाइरस संक्रमीट 161 व्यक्तियों को पाचान की है नेक्षा ये नेक्षा की पेपर बेस्ट जो है पोर्टेबल डिवाइज आयाई टी मदरास के सुध करताओं ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए एक अनोखा डिवाइज विक्षित किया है यह पेपर बेस्ट पोर्टेबल डिवाइज 30 सेकेंड के भीतर अक्साइड सोडियम हाइज रोजन कार्वरनेट और नमक सैथ अन्य कई समानों रुप में इस्तमाल की जाने वाले मिलावटी पदातों को पता लगा सकता है बर्ड ब्लू देखिए बर्ड फ्लू क्या है तो बर्ड फ्लू भी यह क्या है दोस्तों यह चीली में इंसान में बर्ड फ्लू का पहला मामला सामने था जो तिरपन वर्ष के संक्रमीत व्यक्ति को इन्फ्लूइंजा लक्षन मिले है चिली के स्वास्त अधिकारियों ने नोट किया कि वाइरस जो है पच्छियों या समुंद्री अस्तंधारियों मिसे मनुष्य में प्रेशित किया जा सक या पहली बार 1997 के होंग कॉंग में रिपोर्ट किया गया था ब्लैक फोल के बारे में देखिए डरहम बिश्विद्याले जो बिर्टेन का है और जर्मन के जो है मैक्स प्लैंट इंस्चूट द्वारा सूर्य की दरवान का लगभग 33 बिलियन गुना बढ़ा एक विसाल ब् परकास दूर पर एक विसाल लकास गंगा एबल जिसका नाम है 1201 है इस अवधरना का सिदान जो है वर्स 1915 में अलवर्ट आइंस्टेन के द्वारा दिया गया था और ब्लैक फोल सब्द जोन आर्ची बॉल्ड जो है आर्ची बॉल्ड वीलर के द्वारा दिया गया था पहल पहली बार भारत की पहली को ओन मादा बचरा गंगा है राष्टी देरी अनुसंधान संस्तन चरण में दूद के घेशजी ओण playthrough याप्रावाई से ऐक और साब 쉽ny यह कारेकरम उत्राखंड पसुधन विकास बोड देहरादुन वर राष्ट्रिये डेरी अनुसंधान करनाल के द्वराद सुरू किया गया है मलेरिया युक्त तजाकिस्तान और अजर्बेजान मलेरिया मुख्त हो चुका है कौन को तजाकिस्तान और अजर्बेजान विस उस्वास्त संगठन का यह रिपोर्ट है कि अजर्बेजान और तंजानिया को उन छेत्रों में मलेरिया के उन्मुलन के लिए पर्मानित किया गय कि फुट्टी वन देश जिसमें यूरोप ये चेद्र के 21 देशों डबलू एचो द्वारा मलेरिया मुक्त रूप से पर्मानित किये जाग किये गए हैं गातक जो है घातक प्लांट फंगस या भारत के जो है कोलकता सहर के 61 वर्षी व्यक्ति घातक प्लांग फंगस रोग से संग्रामित होने वाले विश्व के पहले व्यक्ति बन गए इनका नाम क्या है प्लांट फंगस के द्वारा हुआ है इनका रूप जो है एसकेन में इनकी गर्दन में फोड़ा दिखा और फस की जो है पस के जांच में प्लांट फंगस जो है चैड्रो स्टेडियम परियूरियम होने का पता चला चैड्रो स्टेडियम परियूरियम का एक पौधा कौवक जिसे आमताम पर क्या करते है वाईलेट फांगस के रूप में जाना जाता है पुना परियोज क्यों बाहन उस्वत्वाईंडिग मीसंग फिर से किया गया इसका लैंडिंग देखिए इसरो ने जो पुनह परियोजक लांच वहां सरस्वत लैंडिंग जो है RLB-LEX का सफलता पुर्वक परिशेपन किया है परिशेपन दो अप्रिल-23 को ऐरोनॉटिकल टेस्ट रेंज चितर दुरुग का नाटक में किया गया है आई-न ए स्पेस स्टार्ट अप अंत्रिक्ष डिजाइन परियोग साला आंत्रिक्ष कमपनी जो दोस्तों आई-न ए स्पेस ने एहम्दावाद ये कुछ रातमिंप्रता एक अत्याधूनिक डिजाइन परियोग साला का उदगाटन किया है इसका उदेज से जो है अंतरिक्ष छेत्र के स्टार्ट अप को तेजी से आगे और नए विचार को करिमान में योग्य मॉडल के बदल कर उसे सच्छम बनाना है आइन जो है एस्पेस को जून 2020 में नीजी कमपनियों को भारती अंतरिक्ष बुनियादी धाचे का उप्यूब करने के लिए एक समान औसर परदान करने की अनुमोदित किया गया था मिशन आर्टेमिस 2 है तो इसमें क्या है कि नासा ने चंद्र मिशन आर्टेमिस 2 अब तो आर्टेमिस 3 भी आ चुगा है दोस्तों वो लॉन्च हो रहा है मेरा भारत का तो नासा ने जो है दोस्तों यह नासा की द्वरा है चंद्र मिशन आर्टेमिस 2 के लिए जो चार अंतर होगा इस टीम में जो है रीड वाइस मैन कमांडर होंगे जब कि विक्टर गुलोवर मिशन को पाइलेट करेंगे और क्रिस्टीना कोच और कनाड के जो है कनाडा के जैमेरी हैसेन मिशन इसे सगय के रूप में काम करेंगे चन्रमा के आसपास जाने वाले जो है क्रिस्टीना कोच पहली महिला विक्टर गुलोवर पहले अस्वेत वेक्ति और जेमेरी जेरेमी जो है हैंसेन चन्रमा पर जाने वाले पहले गैर अमेरिकी होंगे मानो अंत्रिक्ष उरान वाला जो है अंतिम चांद मिशन दिसंबर 1972 अपोलो 17 था नोट है नोट देखिए कि आर्टिमेस मिशन समझावता में सामिल होने वाले 27 सदक्से देश भारत बन गया है जासूसी सेटलाइट ओपेक 13 या किसके द्वारत दिया गया है जुस्तों जासूसी सेटलाइट जो है इसराइली मार्श दोहया 23 में सफलता पुर्वक अपना नया जासूसी सेटलाइट ओपेक 13 को अंत्रिक्ष में लॉंच किया है यह सटलाइट जो है इसराइली सेना और खुफिया एजनसी को उन्नत खुफिया छमतायेंक परदान करने के लिए किया गया है आपए ठर्टिन जो है दुस्तोर पर्तिस्टिक इसराइली एयर बेस पाल तो निव जो है पाल माकिम से लॉंच किया गया है ऑपीक 13 जो है ऑपक 13 उपगरा एक सिंथेटिक आपेचर राडार है उनत चक्ता वाला अवलोकन उपगरा है नेक्स हे तियालांग टू रॉकेट यह किससे के दवरा चोरा गए यह चीनी is नाम से ही प्था चलता है यह चीनी से सपनीइ एसे करने वाली देश की पहली निजी कंपनी बन गई है चीनी की यह पाइन यार एसा है इस कंपनी का नाम 3D प्रिंटेड जो है 3D प्रिंटेड क्रायोजेनिक इंजन यह स्काइरूट एरोस्पेस ने अपनी भारी वहान विक्रम दुटिये यह प्रमुक उपलब्दी स्वदेश रूप में विक्सित मोबाइल क्रायोजेनिक इंजन प्रिंट प्रिंटा में प्रात की है इसे पहले नवंबर 2022 में स्काइरूट भारत पहला निजी रूप में विक्सित रॉकेट विक्रम एस लॉंच किया गया था अस्काइरूट दौवन जो करायोजेनिक इंजन स्रिंखला का नाम प्रसिद भारती रॉकेट वेग्यानिक 37 दौवन के सम्मान में रखा गया है ऑक्सफोर्ड की मलेरिया वैक्सिन ऑक्सफोर्ड की मलेरिया वैक्सिन क सब्सक्राइब करेगी भारती अंत्रिक्ष नीटी दोहयाद 23 को परधान मत्री नायद मोदी की अधेक्षा में सुरक्षय कैबिनेट समीटी द्वरा अनमोदीत किया गया है या नीटी अंत्रिक्ष छेत्र में नीजी छेत्र की भागेदारी का संस्तागत मनना चाहती है या नीटी भविस्य में भारत को बैस्विक अंत्रिक्ष अर्थ व्यवस्ता में अपनी हिस्यदारी दो से बढ़ा का 10% भारत की उपगरा निर्मान वर्स 2025 तक 3.2 बिलियर अमेरि संधाने की मदद करेगा इसरो अपनी जो है उर्जा की नई तक्निकी नई परनालियों संधान के नर्विकास पर केंद्रित करेगा इसरो के मिशनों पर परिशालन भाग को नियूरो स्पेस इंडिया लिमिटेड में सांतित कर दिया जाएगा लीगो वैद साला क्या है 174 एकर जमिन पर 2600 करों रुपय की अन्मानित लागत से यवनत गृत्वकर्शन तरंग डिटेक्टर बनाने की परुजना की मंजोरिदी है 32 तक यह पूर्ण होने की उमीद है यह जो है लौसियाना और वासिंग्टन के बाद अपनी तरह की तीसरी बैद साला होगी लीगा जो है लेजर इंटर इंटर फेरोमीटर ग्रैविटेशनल वेब अबजर्वेटरी है जो उदेश से इसका क्या है इस परुजना इस परुजना का लक्ष है ब्रमान से परसं तरंगों का पता लगाना है तेमपो उपकरण क्या है तो टेमपोग क्या है देखी नासा ने छोब मंदली उत्सरजन परदूसर और निगरानी जो है टेमपो उपकरण को सफलता पुरुवक लुज किया है जो वाईव पर्दूसरकों की निगरानी रखेगा यह सो उपगरा होगा इस उपकरन को जो है फुलरीडा में केप के मोडियल एस्पेस फॉर्स एस्टेशन के द्वारा छोड़ा गया नाइन रोकेट पर जो है इन सैट फॉर्टी इ उपगरा के साथ लॉंच किया गया टेंपू कमिस्निंग माई के आंत या जून की सुरुवाती में होगी जूस मिशन जूस मिशन देखे 14 प्रिल 23 को यूरूपी अंत्रिक्स एजेंसी के दूरा किया गया बिरस्पत और उसके बरफीले चंद्रमाओ अर्था जो है ग्रैनी मीट जो है कैलिस्टो और यूरूपीय की जनकारी के बाद जूरूपी जो है जूपिटर आइसी पांच लॉंचर के जरी ये फ्रेंच गुएना से लॉंच किया गया यह मिशन 24 तक जो है ग्यानी मीट के कक्षा में परवेश करेगी अंत्रिक्स एयान का निर्मान जो है एरबस समूग के एक परभाग जो है एरबस डिफेंस एंड स्पेस द्वरा किया गया जिसकी लागत 1.6 अरब यूरो यानि 1.7 अरब डॉलर है इसका फोकस जो है ग्यानी मीट पर होगा सौर मंडल का सबसे बरा चंद्रमा जो अपनी चुमुकिय छेतर उत्पन करता है प्रिथवी अवलोकन उपगरा जो है टाइफा वन प्रिथवी अवलोकन उपगरा टाइफा वन क्या है तो 15 अप्रिदल 2023 को केन्या ने रॉकिट अपनी स्पेस एक्स के रॉकिट पर कैलिफोर्निया के जो है वैंक्स बग बेस से अपना पहला अप्रेशन अर्थ अब्जर्वेशन सेटरलाइट जो है टाइफाइड वन को ल और जो है इंडोरो सैट दोरा डिवाय जो है डिजाइन और विक्सित किया गया है स्टार्शिप अंत्रिक्ष यान देखें स्टार्षिप अंत्रिक्ष यान क्या है 20 अपरिल 23 को जो है एरोस्पेस की अगली पीडी का दुनिया का सबसे सक्तिसाली लॉंच वहां जो है स्टार्शीप वहां यान बोका चीप जो है लॉंच पैड टेकसस USA में एक अंतरिक्ष अंकुरूर परिक्षेपन उरान का बाद 20 फोट हो गया है यार लगभग सफल होने के बाद यान अतरिक्ष में लंबी आउधी के लिए उरानों के लिए 100 लोगों तक के लिए जाने की सक्षम रखता है यार यूद पूद जो है दोस्तों यूद पूद तीजी यूद पूद टीजी अना दोलू अप्रिल दो है तेस में तुर्किय ने बहु प्रतिशिक उदगाटन समारों में अपना सबसे बड़ा यूद पूद है तीजी अना दोलू जीसे 20 वोगा पहला मानों रहित लराकू हवाई बिमान बहक माना जा रहा है वो लौच क यह थी ओकर्ष्टा केंद लिए के लिए भीतर निष्पादित करेगा यह रचाद्ट करेगा नेक्स पी एसल भी C55 पी एसल भी C55 ये 22 अप्टिल दो है तेस को किया गया है भारती अंतरिक्ष अनुसंदान संगठन इसरो ने सिंगापूर के दो अपगरा जो है दोस्तो टैलस टू और लुमिलाइट फोर को स्री हरी कोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंडर से जो है दुरूविय परषेपन या पी एसल भी C55 की जड़िये अंतरिक्ष में 586 किलोमेटर की वल्यकार कक्षा में सफलता पूर्वग प्रषेपीत किया गया है नेक्स है सेंसर जो है दोस्तो सेंसर स्टार सेंसर स्टार बैरी सेंस यह जो है किसके द्वारा किया गया दूस्तों इंडियान इस्टीट अफ हेट्रोफीजिक्स के द्वारा किया गया एक गोलीवीद के द्वारा किया गया है तो हम सिर्फ हो टॉपिक इसका पढ़ेंगे दो नाविन पत्नायक यहां से हैवी वेट लिफ्ट ड्रोन को लांच किया गया है नेच्छ आए स्वादेशी यूई ए वी स्वादेशी यूवेवी जुह है नाग नगास्तर वन पो लौँच किया गया है यह जो है भारत सिना के मैं कि इंडिया पाहल का जो है चार्सों पचास से अधिक स्वादेशी नागास्त्र खड़ देगा और यह किसे इसराइल और पोलेंड के जो है प्रतिशारते हुए भारत सिना ने जो है मानक मानो रही तो हवाई वहन करने नागास्त्र का ओडर मिला है यह भारत को मिला हुआ है दोस्तों ओडर नागपूर में इसका यह इंड़े इंड़े इन्जुअवर terce हैं हाकूतры मिशन वन हखनी तो हाकूतो आर मिशन وन यह किस देश को जोच्तों यह नाम से पता चलता है यह जपान का है आकुतो आर्म मिसन वन नेक्स टाइब बीग कैच अप पहल वह पीट पहल प्रेट पहल तो यह तो यह जो है कॉल टू एक्शन के तहट जो है जीनोवा स्विज्य लैंड में अव्जित बैठग में बीग वैग कैच के पहल के अपनाएगे है इसका डबलू एचो में कुछ अपना यह है solar decathlon परत्योगिता यह solar decathlon परत्योगिता जो है यह आमेरिका में सबसे लंबे समय तक चलने वाला छाद परत्योगिता है सेवा मुक्त आयने समागर को कर दिया गया इसको चालू कप किया था 18 जुलाई 1987 को चालू किया था 36 वर्षो की सेवा के बाद या कोची में नौसेना बेस में भारतिय नौसेना में डी कमिशन कर दिया गया इसको चो मईए 2023 को बिसको की पहली जो है RSV वैक्सिन RxV यह बिश्व की पहली है जो किसके द्वारा दुस्तू संजुक्त राज अमेरिका के द्वारा इसे जो है ब्रिटिश दावा निर्मता के मंजूरी दिया है संजुक्त राज अमेरिका का है यह पहली M-Pox Global Health Emergency से बाहर M-Pox जो है Global Health Emergency जैसे COVID को कर दिया था 5 मई को Next Time Antrix Station Heaven 1 यह Heaven 1 जो है दूस्तो 21 देश का है यह देखिए पहला बानी जैक Antrix Station है जो 9 रोकेट पर अपना Heaven 1 को लाँच के है 25 में पहले जो है Space Falcon 9 रोकेट को अपने Heaven को Antrix में लाँच करेगी या NASA का है दूस्तो यानि अपर प्रेसर बैलून जो है NASA के द्वारा यह किया गया scientific बैलून है यह प्रित्वी के उपर 100 दिनों या उससे अधिक उरान के लिए फुटबॉल स्टेडियम के आकार जितना भारी यह बरकम दूसरा सूपर प्रेसर बैलून यह वणक हाई डन न्यूजिलाड से grants किया गया ही माइक्रो-ग्राविति वातावरन में मानो मानो एस्टेम सेल उम्र बढ़ने और सूजन और कैंसर का प्रयोग करना है इसका उद्यस से है नेक्स आगी बर्ड फ्लू H5N1 यह जो है ब्राजील क्रिसी मंद्री जो है कार्लोस फावोरो के अनुसार जो बर्ड फ्लू के बढ़ते मामले के बाद जो छो महिना के लिए आनिमाल हाल्थ इमर्जनषी लगाई गई है तो छिन का है तो चीन का है है पहली जो है पहली यह आंटि वाइरल पील पैक्सलोविड पहली यह अठारब दो यह उसई कर दिया है बैलास्टिक मिसाइल जो है खैबर और टेफून या किस देश का है तो इरान का दोस्तों यह 2000 किलमेट तक सता से सता मार करने वाली या मिसाइले है नेक्स्ट जनरेशन स्मॉल साटलाइट तू यह 25 माई को दक्षिन कोडिया ने पहली बार वेवसाइग ग्रेड उपग्रा सफलता पुर्वक लॉंच गया 227 तक तिन और नूरी रॉकेट लॉंच काने की योजना जताई है दक्षिन कोडिया ने नेक्स ना जी एसल वी एफ टूएल एन भी एसवन यह 29 माई को भारती अंत्रिक्स अनुशन जो इसरो ने जो स्री हरीकोटा 37 दवन अंत्रिक्स केंद में जी एसल वी एफ टूएल को जड़िये जो है नैविगेसन की दूसरी पीडी के पहले उपग्रा जो है एन भी एस वन का सफलता प्रुवक्र लॉंच किया है पांच उपग्रहों की सिरिंखला में यह पहला है वी टू मीनी उपग्रह है जो चार जुन्द है तेज को एरो ए स्पेस एस पेस एक्स के फालकन नैन रॉकेट दूसरी पीडी जो है स्टार लिंक उपग्रह को सफलता प्रुवक्र लॉंच किया जिसे वी टू मीनी के रूप में जाना जाता है एस पेस एक्स के माली कोन है वी दूस्तों एलन मस्क है जो दुनिया के रिचेस्ट परसन है दूर संचार उपग्रह जो है और अरब सेट जो है बादर एट जो है 27 माई को एरोश्यस फोलोरीडा के कैप जो है कैनेवेरल स्पेस फोर्स से स्टेशन में नौ रॉकेट के साथ जो साओधी अरब के आर्टेवेस बादर आठ उपग्रह लॉंच जो सफलता पुर्वक किये है साओधी अरब से किये यह है कैंदी किरित परयोग साला नेटवर्क यह भारतिय परयोग साला है जो तेरा देशों में 15 साजेदारी को सुझाव किया गया है हाईपर सोनीक मिसाइल फटह यह किस देश का है तो यह अभी इरान का यह पहले घरेलु अस्तर का निर्मित हाईपर सोनिक बलास्टिक मिसाइल है दोस्तों फटह इसका मतलब फटह का मतलब हियता है वारुना सास्त्र यह चो जुंद है तेश को भारतिय नोसे नहीं यानि डिया डीयो और सोदेशी रिंपित विक्सित जो है वारुना सास्त का नीचे सफलता पुरवक परिशं किया गया है अगनी प्राइम जो है अगनी प्राइम बेलास्टिक मिसाइल साथ जुन्दों है तेसको नई पीडी के लिए है अगनी प्राइम ओडिशा की तर्ड पर ड्रक्टर एपीजे अब्दुलक्राम के रक्षानों संदाने विकास जो है डिया डियो से सफलता पूरुवकिंश्कू विन्ड टनल जो है जे एफ बाइस का बनाई है यह सुरंग जो है 7.14 मिली प्रती सेकेंड यानि 2.5 से लेकर 11.5 किलोमेटर प्रती सेकेंड मैग गती से यह पहुंच सकती है संसोधक जहाज देखिए संसोधक जहाज भारती नौ सेना के लिए है चुथा जहाज है इसका नाम संसोधक है इसका आर्थ सोधकर्था इसे पहले तीन किया जा चुका है, नेक्स है चिन्दाइ में लॉंच ASW और SWC स्रेनी का तीसरा जहाज लॉंच किया गया, यह भारती नौ सेना के लिए किया गया, 13 जुन 2023 को किया गया, यह अंज द्यूप तीसरा है इसका, पहले दिसंबर 2022 में पहला जहाज और नाला मार्च 23 और दूसरा जो है, एंडरार्थ लॉंच किया गया था, चंद्रमा पर जो है, फॉस्फोरस की खोज हुई है, चंद्रमा पर फॉस्फोरस की विग्यानिकों ने सानी के जो है, चंद्रमा एंसोलर्डस पर जीवन के लिए महतुपून फॉस्फोरस की खोज किया है, यह abroad के इसका नेक्स है कि साइलेंट बारकर परंच यह पंद्रा जुन्द। थीष को चीन में जो साइलेंट बारकर पडिजुना के तहत लॉंग मार्च 2D रॉकेट से उत्तर चीन में जो है ताइवु आम सैटेलाइट लॉंच सेंटर से एक ही रॉकेट से एक तालिस उपराओ को प्रच्छे पीत किया गया है नेक्स्ट है अस्टारिया साथारिया वन संचार उपगरा यहां जो अठारा जुन्द है तेज को एरो एसपेस ने फ्लोरीडा के कैंप जो है काइना वेरल एसपेस फोर्स एस्टेशन से एक नया जो है इंडोनेसिया उपगरा साथारिया वन सफलता पुरवक लॉंच किया है सतारिया वन जिसका नाम है इंडोनेसियाई गनराज्य के उपगरा के लिए फोटा है इंडोनेसियाई कंपनी जो पी एस एन द्वारा इंडोनेसियाई सरकार के लिए संचालित किया जाएगा तो ऐसे हम लोग ने यह भी टॉपिक कवर किया फिर आते हम लोग नेक्स टॉपिक लेकर पांचवा टॉपिक आपको वीडियो पसंद आ होगा तो जरूर से लाइक और सब्सक्राइब किजिए